नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel पर। तो दोस्तों, रीट शिक्षक भर्ती दो हज़ार इक्कीस बाईस को लेकर आप सबके लिए बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है। जी हाँ दोस्तों, रीट जो आपकी मई में परीक्षा होने वाली थी दोस्तों, उसको भी रद्द कर दिया गया है। अब आपकी नए सिरे से दोनों परीक्षाओं का आयोजन एक साथ बावन हज़ार पदों पर कराया जाएगा। दोस्तों, दोनों भर्तियों को यहाँ पर स्थगित कर दिया गया है। भर्ती स्थगित करने पर गहलोत कैबिनेट की मीटिंग और दोस्तों आठ हज़ार लोगों के पास तकरीबन जो पेपर है वो पहुँचा है। इसको लेकर एसओजी की तरफ से बहुत बड़ा बयान आया कि आठ से नौ हज़ार लोगों के पास पेपर पहले ही आ चुका था। तो आप सोच सकते हैं दोस्तों, रीट का जो पेपर है वो कितनी बड़ी मात्रा में पेपर लीक हुआ है, जबकि दोस्तों जो डीपी जारौली वो बता रहे थे कि पेपर लीक नहीं हुआ है। पहले सभी मंत्री भी बोल रहे थे, शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा भी बोल रहे थे, लेकिन पेपर बड़े स्तर पर आउट हुआ है और इसको लेकर कोर्ट है वो भी दोस्तों आज आप सबकी कोर्ट में सुनवाई भी है। कोर्ट का क्या फैसला है दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो रीट दो हज़ार इक्कीस और बाईस के लिए बनाई समन्वय समिति को कर दिया है निरस्त। जी हाँ दोस्तों, रीट दो हज़ार बाईस से जो भर्ती परीक्षा होने वाली थी, समन्वय समिति को बनाया गया था, उसको निरस्त कर दिया गया। सरकार के आदेश के बाद उम्र दराज चेहरे संविदा कर्मियों को नहीं हटाया था जारौली ने। जी हाँ दोस्तों, रीट पेपर लीक प्रकरण में एसओजी की जांच का शिकंजा बोर्ड की तरफ बढ़ते हुए खुद राज्य सरकार पहले ही अलर्ट हो गई और उसने इस वर्ष मई में प्रस्तावित रीट दो हज़ार बाईस के लिए बोर्ड स्तर पर बनाई समिति को निरस्त कर दिया। यानी कि दोस्तों आपकी जो दो हज़ार बाईस में मई में जो परीक्षा कराने का जो वादा था दोस्तों वो पूरा नहीं हो पाएगा। गड़बड़ी करने वालों के खिलाफ सख्त जो है सरकार है वो रवैया अपना रही है और डीपी जारौली को बर्खास्त कर दिया गया है। लेकिन दोस्तों इसी बीच जो मई में होने वाली रीट एग्जाम है उस पर भी संकट आ गया है। रीट पेपर लीक पर एसओजी की मोहर लगने के बाद मामले की सीबीआई जांच की मांग तेज हो गई है। वहीं दोस्तों पेपर रद्द होने के चांसेस भी बढ़ गए हैं। आज गहलोत कैबिनेट की मीटिंग है जिसमें दोस्तों आपका पेपर रद्द पर शाम तक आप सबके लिए दोस्तों फैसला आ जाएगा। हालांकि अपडेट ये कि लेवल जो है सेकंड का ही पेपर है रद्द किया जाएगा। हालांकि स्टूडेंट ये भी मांग कर रहे हैं कि लेवल फर्स्ट का भी पेपर रद्द हुआ है, ये दे सकते हैं दोस्तों। ऐसा भी हो सकता है कि दोनों रीट एक साथ करा दी जाएं, एक साथ बावन हज़ार शिक्षकों की भर्ती हो। ये आप नीचे दे सकते हैं दोस्तों। मई में प्रस्तावित रीट परीक्षा का आयोजन होना मुश्किल है अगर रीट। तो दोस्तों अब दोनों भर्तियों को एक साथ कराने पर सहमति है वो बन रही है, यानी कि अब बावन हज़ार पदों पर नई भर्ती का आयोजन है दोस्तों, या फिर विज्ञप्ति है वो जारी हो सकती है। बोर्ड अध्यक्ष जारौली बर्खास्त कर दिए गए हैं, सचिव को निलंबित किया गया है दोस्तों, स्टेट को कोऑर्डिनेटर है एसओ जी को हिरासत में लिया गया है। जी हाँ दोस्तों, स्टेट कोऑर्डिनेटर को एसओजी ने हिरासत में ले लिया। इस प्रकार से अब दोस्तों नए नए यहाँ पर दोस्तों जो है खुलासे हो रहे हैं और रीट पेपर आउट प्रकरण में मुझे लगता है कि स्टार मंत्री की से लेकर ऊपर तक कई लोगों से जुड़े हुए हैं। इसको लेकर केंद्रीय मंत्री शेखावत ने दोस्तों बयान दिया है। वहीं जारौली ने बताया है कि इसमें जो है बड़े बड़े मंत्रियों के हाथ हैं और जो स्ट्रांग रूम था वहाँ पर अलग से बड़े कर्मचारी मौजूद थे। उसकी सेफ्टी का जो जिम्मा है वो किसी अन्य अधिकारियों पर था, ना कि मुझ पर था। इसको लेकर उन्होंने कहा है। अब दोस्तों ये भर्ती है दोस्तों, अब रद्द होगी। आज शाम को इसको लेकर फैसला आएगा और जो भी फैसला आएगा मैं आपको अपडेट करूंगा। और रीट रद्द को लेकर आपकी क्या दोस्तों राय है? रीट का पेपर रद्द होना चाहिए क्योंकि सोलह लाख इक्यावन हज़ार आठ सौ बारह स्टूडेंट ने एग्जाम दी थी, चौदह लाख चार हज़ार चार सौ स्टूडेंट जो है, काफ़ी सारे स्टूडेंट बाहरी राज्यों के थे। इस प्रकार लगभग छब्बीस लाख स्टूडेंट ने टोटल एग्जाम दी थी। काफ़ी सारे स्टूडेंट ने डबल भी फॉर्म भरा था क्योंकि उनके पास बी एस टी सी और बी एड दोनों था। राजनीतिक संरक्षण के बिना पेपर लीक संभव नहीं, जारौली। यहाँ पर देख सकते हैं उन्होंने बताया कि राजनीतिक इसमें संरक्षण था, यानी कि नेताओं के इसमें हाथ थे तभी पेपर लीक हुआ है। और रीट पेपर लीक के बाद एसओजी के खुलासे के बाद रीट परीक्षा रद्द करना कोर्ट के विवेक पर निर्भर करता है। जी हाँ दोस्तों, कोर्ट में सुनवाई भी होगी और रीट में दोस्तों पेपर रद्द करने को लेकर कोर्ट अपने विवेक का भी उपयोग कर सकता है और सबूतों के साथ सांसद किरोड़ी लाल जाएंगे हाई कोर्ट। जी हाँ दोस्तों, रीट पेपर लीक मामले में गहलोत सरकार पर लगातार हमला बोल रहे भाजपा सांसद किरोड़ी लाल मीणा मंत्री ब्यूरोक्रेट्स पर शामिल होने के आरोप लगाए हैं। भाजपा सांसद किरोड़ी लाल मीणा, भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सतीश पुनिया और राजस्थान बेरोजगार एकीकृत महासंघ के अध्यक्ष उपेंद्र यादव ने रीट पेपर लीक के मामले में सीबीआई जांच की मांग की है। और दोस्तों अब इसकी सीबीआई जांच होगी या फिर भर्ती को रद्द करके नए सिरे से बावन हजार पदों पर आपकी परीक्षा का आयोजन कराया जाएगा। तो आज जो भी अपडेट आएगी आपको अपडेट कर दूंगा। शाम तक दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। आज की वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।